हेलो एवरीवन, मैं हूं आशीष, आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे चैनल GET MY UNIVERSITY पे। तो WEST BENGAL के NEET UG 2022 की ROUND 1 की result डिक्लेयर हो गई है और result में अगर बात करें बारी बारी से गवर्नमेंट और फिर प्राइवेट की, तो गवर्नमेंट की बात करें तो अनरिजर्व OBC category में Cut Off पिछले साल ही की तरह देखने के लिए मिला है। वहीं EWS, SC और ST category में Cut Off में बहुत ज़्यादा ड्रॉप भी देखने के लिए मिला है। तो आइए एक एक करके देखते हैं कि Cut Off कैसे रहा और किस हिसाब से ये वेरी किया है 2021 के कंपैरिजन में। अनरिजर्व category की Cut Off इस बार जो रही है वो 576 मार्क्स, जो कि पिछले साल से 2 मार्क्स ज़्यादा है। बट अगर रैंक के हिसाब से अगर देखा जाए तो रैंक यहाँ पे ड्रॉप हुआ है, 31,727 से ड्रॉप होकर के 33,087 पे ये क्लोज हुआ है। OBC ए में जो Cut Off रहा है वो 575 का, यहाँ पे भी 2 मार्क्स का Cut Off इंक्रीमेंट देखने को मिला है स्कोर वाइज। बट अगर स्कोर के अलावा रैंक के हिसाब से देखेंगे तो Cut Off में माइनर ड्रॉप भी देखने के लिए मिला है रैंक के बेसिस पे। वहीं OBC बी category में 1 मार्क से Cut Off इंक्रीज किया है, 570 मार्क्स पे ये क्लोज हुआ है। EWS category में 16 मार्क्स से Cut Off ड्रॉप होकर के 559 मार्क्स पे क्लोज हुआ है। वहीं SC category में 8 मार्क्स से ये Cut Off ड्रॉप होकर के 465 पे क्लोज हुआ है और ST category में 52 मार्क्स से Cut Off ड्रॉप होकर के 212 मार्क्स पे क्लोज हुआ है। आगे फर्दर राउंड में बहुत ह्यूज डिक्लाइन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा Cut Off में, सिमिलर सा ट्रेंड 4-5 मार्क्स का आपको Cut Off वेरिएशन देखने को मिलेगा आगे के राउंड में। अब बात करते हैं Private Medical College की Cut Off, जो कि स्टेट कोटा यानी कि जहां पे डोमिसाइल कंडीशंस एप्लीकेबल होता है और ये सीट सिर्फ WEST BENGAL डोमिसाइल को ही मिलता है। स्टेट कोटा और Management quota के सीट्स में जो सबसे मेजर डिफरेंस है वो है fee structure का। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं KPC MEDICAL COLLEGE की Cut Off पे, जो कि सबसे हाईएस्ट Cut Off रहा है KPC MEDICAL COLLEGE में और ये Cut Off पिछले साल से 2 मार्क्स बढ़ भी गया है। 574 का क्लोजिंग स्कोर रहा है और रैंक है 34,237। IQCT में 564 का Cut Off रहा है और ये 1 मार्क्स से बढ़ गया है। जगन्नाथ गुप्ता में 2 मार्क्स से Cut Off ड्रॉप हुआ है पिछले साल से, यहाँ पे क्लोजिंग स्कोर रहा है 563। आई केयर में 560 का Cut Off रहा है, यहाँ पे भी 2 मार्क्स से Cut Off ड्रॉप हुआ है। शांति निकेतन में 559 का Cut Off रहा है, 2 मार्क्स से यहाँ पे भी Cut Off ड्रॉप हुआ है। गौरी देवी में 3 मार्क्स से Cut Off ड्रॉप होकर के 555 पे क्लोज हुआ है। और श्री रामकृष्णा सनाका जो कि दुर्गापुर में है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिला है 56 मार्क्स, क्योंकि लास्ट ईयर अनरियलिस्टिक सा Cut Off रहा था ROUND 1 में 609 का, जो कि कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं था, एक्सपेक्टेड ही था कि ये Cut Off और ड्रॉप होगा। तो 553 मार्क्स पे यहाँ पे क्लोजिंग स्कोर रहा है। अब मैं आपको category वाइज स्टेट कोटा में प्राइवेट की Cut Off भी बता देता हूँ। अनरिजर्व में 553 का Cut Off रहा है, OBC ए में 556, OBC बी में 556, EWS में 550, SC category में 427 और ST category में 104। और एक्सपेक्टेड है कि अगले राउंड में मार्जिनल Cut Off ड्रॉप देखने के लिए मिलेगा इन सारे कैटेगरीज के अंदर में।
आइए बात करते हैं West Bengal के प्राइवेट में Management quota सीट्स की Cut off के ऊपर में। Management quota सीट्स वो हैं जहां पे कोई भी स्टेट से बच्चा बिलोंग करता है तो इन सीट्स के ऊपर में वो एलिजिबल है एडमिशन लेने के लिए। इस साल West Bengal के प्राइवेट कॉलेज में Management quota में सारे कॉलेज में Cut off बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुई हैं। इसके पीछे जो सबसे बड़ा रीज़न ये है कि KPC MEDICAL COLLEGE को छोड़ करके बाकी के जितने छः मेडिकल कॉलेज हैं इन सब में bank guarantee देना मैंडेटरी होता है। तो bank guarantee ये वो डॉक्यूमेंट है जो कि आपको थ्री एंड हाफ ईयर्स की फ़ीस को एडवांस में अपने बैंक में डिपॉजिट करना होगा, जिसके अगेंस्ट में बैंक कॉलेज को bank guarantee इशू करेगी कि कल को आप अगर डिसकंटिन्यू करते हैं तो ये अमाउंट कॉलेज बैंक से रिकवर कर लेगा। तो KPC MEDICAL COLLEGE में बॉन्ड है जो कि डिसकंटिन्यूएशन बॉन्ड है, बट इसके बावजूद भी 36 मार्क्स से Cut off यहाँ पे ड्रॉप हुआ है और 510 का क्लोजिंग स्कोर रहा है। यहाँ पे भी Cut off जो ड्रॉप हुआ है इसके पीछे भी एक रीज़न ये है कि यहाँ के fee structure का जो पेमेंट का जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है पेरेंट्स के लिए, क्योंकि ये दो साल के दौरान में, में ही सारी फीस को कलेक्ट कर लेते हैं, यानी कि fifty four lakh seventy five thousand rupees का पेमेंट आपको विद इन टू ईयर्स आपको कॉलेज को पे कर देना होता है, जिसके वजह से यहाँ पे Cut off इस बार 36 मार्क्स से ड्रॉप हुई है। बाकी के कॉलेजेस में जो कि bank guarantee है तो वहाँ पे अब Cut off क्या रहा ये भी देखिए। ऑलमोस्ट सारे कॉलेजेस में Cut off बहुत लोअर साइड पे। आई क्यू सिटी से स्टार्ट करते हैं, 146 का क्लोजिंग स्कोर रहा है, 220 मार्क्स से Cut off इस साल ड्रॉप हो गया है। यहाँ पे गौरी देवी में 209 मार्क्स से Cut off ड्रॉप होकर के 140 मार्क्स पे क्लोज हुआ है। जगन्नाथ गुप्ता में 140 मार्क्स का डिफरेंस आया है पिछले साल के कंपैरिजन में, 207 मार्क्स में यहाँ पे क्लोज हुआ है। आई केयर में 178 मार्क्स का Cut off ड्रॉप हुआ है, 143 क्लोजिंग स्कोर है। शांति निकेतन में 197 का क्लोजिंग डिफरेंस स्कोर का यहाँ पे देखने के लिए मिला है और क्लोजिंग स्कोर जो है वो 120 मार्क्स है। श्री रामकृष्णा सनाका में 180 मार्क्स से Cut off ड्रॉप हो चुका है और यहाँ पे जो क्लोजिंग स्कोर रहा है वो 123 मार्क्स का रहा है। अब अलॉटमेंट के बाद में आपको क्या स्टेप्स लेना होता है उसके बारे में मैं अब आपको बताता हूँ। आपको अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना है। इसके बाद में जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ है उसके अकॉर्डिंग आप फीस को वेरीफाई करके आइदर डीडी या फिर आरटीजीएस मोड पे आप पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपको Private Medical College अलॉट हुआ है तो इसके लिए जो रिपोर्टिंग सेंटर जो कियोस्क बनाया गया है इस बार आरजी कर मेडिकल कॉलेज कोलकाता के अंदर में, तो जो भी कॉलेज है प्राइवेट के अंदर में, चाहे वो केपीसी हो, चाहे क्यूसीटी या जगन्नाथ गुप्ता, कोई भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ है तो इनके लिए आपको कॉलेज लेवल पे कोई भी रिपोर्टिंग की फॉर्मेलिटीज़ नहीं करनी है। आपको आरजी कर मेडिकल कॉलेज जाना है जहां पे रिपोर्टिंग की सारी फॉर्मेलिटीज़ को कंप्लीट की जाएगी, जिसके बाद में आप फर्दर स्टेप में जैसे आपको हॉस्टल एलोकेशन अगर कराना है तो इन सब चीज़ों के लिए आप फिर कॉलेज लेवल पे अपनी उस फॉर्मेलिटीज़ को कंप्लीट करा सकते हैं। Round 2 में आप चाहें तो अपग्रेडेशन के लिए जा भी सकते हैं, अदरवाइज अगर आप सेटिस्फाइड हैं तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं।
अभी क्लासेस के ऊपर में डेट का अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, जब भी होगा तो हम आपके साथ में ये डिटेल्स भी शेयर करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि WEST BENGAL की काउंसलिंग को लेकर के जो Cut Off के ऊपर में ये वीडियो है हमारा, वो आपको पसंद आया होगा। हमारे साथ जुड़े रहिए, इस तरह की और भी वीडियोस हम आपको टाइमली अपडेट करते रहेंगे। Thank you for watching this video. Wish you all the best for rest of the counselling process.